Welcome back to my YouTube channel world literature. आज जो राइटर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है Mahesh Dattani. इनके biography को डिस्कस करेंगे, इनके करियर को डिस्कस करेंगे, इनके प्लेस को डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ इनको जो अवार्ड्स मिले हैं उनको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर इनकी हम लोग बर्थ डेट देखें तो 1958 में इनकी बर्थ हुई थी। और अगर फर्दर इनकी अर्ली लाइफ और बैकग्राउंड को हम लोग डिस्कस करें तो ये इंडियन डायरेक्टर हैं, एक्टर हैं, प्ले राइट हैं और राइटर हैं। बेंगलोर में ये पैदा हुए थे एक गुजराती फैमिली में। इनके पेरेंट्स जो थे वो गुजराती थे। और इनके अगर एजुकेशन की हम लोग बात करें तो दत्तानी ने ग्रेजुएट किया हुआ है हिस्ट्री में, इकोनॉमिक्स में और साथ साथ पॉलिटिकल साइंस में। ग्रेजुएशन करने के बाद इन्होंने जो अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन जो कंप्लीट की हुई है वो है मार्केटिंग में और एडवर्टाइजिंग मैनेजमेंट में। वो इसलिए इन्होंने की थी because ये जो हैं दत्तानी वो कॉपी राइटर बनना चाहते थे, इस वजह से इन्होंने मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग जो मैनेजमेंट है उसमें पोस्ट ग्रेजुएट किया। उसके बाद इन्होंने एक बेंगलोर के छोटा सा थिएटर था वहाँ पे काम करना स्टार्ट किया। और इन्होंने जो अगर हम लोग इसके बाद करियर की इनकी बात करेंगे, इनका जो राइटिंग करियर है वो स्टार्ट कहाँ से होता है, तो वो स्टार्ट यहाँ से होता है कि इन्होंने एडवर्ड एल्बीज़ का प्ले पढ़ा था, who is who is afraid of Virginia Woolf. ये पढ़ने के बाद इन्होंने अपनी अर्ली लाइफ में जब इसको रीड किया तो इनका राइटिंग के अंदर जो इंटरेस्ट है वो डेवलप हुआ और इन्होंने जो है वो राइटिंग जो है वो स्टार्ट की। उसके बाद इनके करियर में नेक्स्ट जो आता है, कर, इन्होंने एज अ कॉपीराइटर जो है अपना करियर बनाया और साथ ही साथ इन्होंने एडवर्टाइजिंग फर्म में जो है वो काम करना स्टार्ट किया। 1986 में इन्होंने अपना जो फर्स्ट फुल लेंथ प्ले लिखा था where there is a will, and since उस वक्त से जो है वो 1995 से जो है वो इन्होंने प्रोफेशनली जो है वो थिएटर में फुल टाइम जो है वो काम करना शुरू कर दिया था 1995 से ही। उसके बाद अगर हम लोग दत्तानी के वर्क्स देखते हैं, प्ले प्लेज देखते हैं एज अ प्ले राइट, उन्होंने कौन कौन से प्लेज लिखे हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट इनके प्लेज हैं, तो हम लोग उसको डिस्कस करते हैं। 11 टू 12 जो इनके प्लेज है वो हम लोग यहाँ पे उनके नेम जो है वो डिस्कस करेंगे। Where there is a will 1988 में इनका प्ले आया था। डांस लाइक अ मैन 1989 में आया था। तारा 1990 में आया था। ब्रेवली फॉर द क्वीन 1991 में आया था। फाइनल सॉल्यूशंस 1993 में आया था।
उसके बाद आया था on a muggy night in Mumbai 1998 में, seven circles round the fire, ये इनका रेडियो प्ले था जो इन्होंने बीबीसी के लिए लिखा था। उसके बाद आया था thirty days in September 2001 में इन्होंने लिखा था। The girl who touch the stars 2007 में आया था इनका। ब्रीफ कैंडल 2009 में। Where did I leave my Purdah 2012 में आया था। The big fat city 2012 में आया था। ये इनके कुछ प्लेस थे। उसके बाद एज अ डायरेक्टर इनको हम देखें दत्तानी को, तो इन्होंने फिल्म्स लिखी हैं और फिल्म्स जो हैं वो में एज अ डायरेक्टर जो है वो इन्होंने काम किया है। तो अगर फर्स्ट फिल्म इनकी हम लोग देखें तो मैंगो सोफी आ जाती है first, second morning raga, dance like a man third है इनका, एक अलग मौसम जो कि फोर्थ नंबर पे इन्होंने जो फिल्म है वो डायरेक्ट की है। अब इसके बाद अगर दत्तानी के हम लोग बात करें इनके अवार्ड्स की, इनको कौन-कौन से अवार्ड्स मिले हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल इनका जो प्ले भी था और इनकी जो उसी को उन्होंने मूवी को डायरेक्ट किया था डांस लाइक अ मैन, उसको नेशनल पैनोरमा अवार्ड मिला था 1998 में। उसके बाद इनको मिला था Sahitya Akademi award for final solutions और इनके जो दूसरे प्लेयर्स थे उनके लिए इनको मिला था। तो ये एक लिविंग राइटर है। और जब भी हम लोग किसी नॉवल को, किसी प्ले को डिस्कस करते हैं या फिर शॉर्ट स्टोरी को डिस्कस करते हैं, तो उससे पहले हम राइटर का जो बैकग्राउंड है उसको देखना ज़रूरी होता है from M C Qs point of view, because M C Qs के हवाले से किसी भी राइटर की बायोग्राफी को डिस्कस करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और वैसे भी जब भी हम कोई प्ले पढ़ते हैं या फिर नॉवल पढ़ते हैं तो उससे पहले ये डिस्कस करना बहुत ज़रूरी होता है कि राइटर कौन था, राइटर ने किस तरह का काम किया है, किस कंट्री से वो बिलोंग करता है, कि वो कॉलोनियलिस्ट है या पोस्ट कॉलोनियलिस्ट राइटर है, साथ ही साथ वो मॉडर्निस्ट है या पोस्ट मॉडर्निस्ट राइटर है। तो उस इस चीज़ को डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और वैसे भी हमने बहुत सारी थेरीज पढ़ी हैं कि किसी भी टेक्स्ट को जो समझने के लिए कभी किसी थेरी में कहा जाता है कि राइटर के बायोग्राफी को पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, फिर किसी थेरी में ये कहा जाता है कि सिर्फ जो मीनिंग होता है किसी भी टेक्स्ट का वो उसी टेक्स्ट के अंदर ही होता है। फिर थर्ड नंबर पर किसी थेरी में कहा जाता है कि जो रीडर का जो रिस्पॉन्स है किसी भी थेरी पे वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है। सो, जो हमारी अंडरस्टैंडिंग है, हम जब भी कोई नॉवल या फिर हम लोग पढ़ते हैं तो हम राइटर का ज़रूर उसका बैकग्राउंड देखते हैं कि राइटर है किस तरह का। हाँ, उसका मीनिंग लेने के लिए नहीं टेक्स्ट का, सिर्फ इसलिए कि हमें इन्फॉर्मेशन हो जाए, हमें नॉलेज आ जाए कि जिस नॉवल को, जिस ड्रामा को, जिस शॉर्ट स्टोरी को हम लोग पढ़ रहे हैं उसका राइटर कौन है, ताकि उसको हम लोग देन उसकी उसको प्रेज़ कर सकें, कि उसको अप्रिशिएट कर सकें उस चीज़ के लिए जो उसने लिखी है, जो उसने अपने अपने जो लिटरेचर जो उसने लिखा है या फिर जो उसने जो राइटिंग लिखी है उसमें जो उसने सोशल चीज़ें दिखाई हैं, सोशल जो कॉन्फ्लिक्ट्स दिखाए हैं, उस चीज़ को हम लोग अप्रिशिएट कर सकें उस राइटर को। सो, Mahesh Dattani की ये biography थी, बहुत इंटरेस्टिंग थी। एज अ फिल्म डायरेक्टर इन्होंने काम किया है, साथ ही साथ इन्होंने प्लेज बहुत ज़्यादा लिखे हैं और इनका जो करियर है, इनकी एजुकेशन वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, जो इन्होंने ग्रेजुएशन हासिल की, उसके बाद जो उनका पोस्ट ग्रेजुएशन का पीरियड है। अब इसके बाद हम इनके प्लेज को डिस्कस करेंगे। सो आई होप आपको इनकी जो biography की वीडियो है वो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching my channel.